Everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं हम आपका MEC 105 का क्वेश्चन पेपर। इससे रिलेटेड मैंने जून के जो आपके जो एग्ज़ाम है वो सितंबर में हुए हैं, उससे रिलेटेड कोई भी वीडियो नहीं बनाई मैंने MEC 105 की। मैंने आपको बताया था क्योंकि इसकी जो बुक है मेरी वो मिसप्लेस हो गई है, जिसकी वजह से मैं आपके लिए इस सब्जेक्ट की कोई भी वीडियो नहीं अपलोड कर पाई थी। लेकिन कोशिश करूँगी कि दिसंबर एग्ज़ाम के लिए मैं ज़रूर वीडियो अपलोड करूँ। ठीक है, थियोरेटिकल सब्जेक्ट है ये आपका पूरा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन कैसे आए हैं इसके। पहला क्वेश्चन देखो आया है, difference between economic growth and economic development. अब देखो जो ये आपके जो सारे सब्जेक्ट हैं ना ये MEC के, ये ना एक दूसरे रिलेटेड है। इनमें कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो मतलब आपको कॉमन मिल जाएँगे। अब देखो इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये मैंने आपको सबसे पहला क्वेश्चन करा है MEC 004, जो आपका फर्स्ट ईयर का ही सब्जेक्ट है। अगर आपने वो करा होगा ना तो आप ज़रूर करके आए होंगे इसे, ठीक है। और इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट बताने हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट के, जो मैंने आपको मेजर्स ऑफ डेवलपमेंट बताए थे वो अगर आपने करे तो आप ज़रूर इसमें लिख के आए होंगे। तो 20 मार्क्स का क्वेश्चन आप ये ज़रूर करके आए होंगे, आपने इसको ज़रूर अटैम्प्ट किया होगा। तो चलिए देखते हैं आगे क्या है। Uh, examine the rate and pattern of industrial growth in India during last two decade of liberal economic policy regime, make suggestion for accelerated industrial growth in post planning. तो इसमें क्या है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। फिर आगे आपका inequality in income and wealth distribution, inequality आपका देखो 109 में भी है, ज़ीरो वन ज़ीरो फाइव में भी है, 108 में भी है। तो देखो इनइक्वालिटी जो है ये देखो तीन सब्जेक्ट में आपका कॉमन है, ठीक है। How are inequality measure, देखो इनइक्वालिटी मैंने आपको 108 में करा दिया है, तो आप वहाँ से इसको कवर कर सकते हो इनइक्वालिटी को, ठीक है। अब जो दिसंबर में एग्जाम आने वाले हैं उनको आप वहाँ से कवर कर सकते हो। Explain the concept of rational price policy for agriculture produce. तो इसमें हम जितने भी सेक्टर है ना हमारे, agriculture sector, industrial sector, service sector, इनको अच्छे से डिटेल में हमें डिस्कस करना है, ठीक है। तो वो हम ज़रूर करेंगे, कोशिश करेंगे। फिस्कल इम्बैलेंस ये आपका 006 में भी MEC जो आपका प-, पब्लिक, अ, ECONOMICS है, और देखो यहाँ भी है ये question. Foreign direct investment FDI मैंने आपको MEC 007 में बताया था। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में डिफरेंस बताना है यहाँ, ठीक है। अगर आपने एफडीआई के बारे में वहाँ से पढ़ा होगा तो आप ये क्वेश्चन छोड़ के नहीं आए होंगे, मतलब कुछ तो लिख के आए होंगे। मैं ये नहीं कहती कि पूरा अटैम्प्ट करा होगा, लेकिन कुछ तो ज़रूर लिख के आए होंगे। फूड सिक्योरिटी बतानी है। फूड सिक्योरिटी अगर आपने 9th class की ECONOMICS अच्छे से पढ़ी होगी तो आप ये फूड सिक्योरिटी ज़रूर करके आए होंगे। Discuss the political economy as a distinct approach to study of economy. फिर है आपका एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर बताना है इंडिया का, ठीक है। फिर है आपको रिसेंट स्ट्रक्चरल इंस्टीट्यूशनल ट्रांसफॉर्मेशन क्या है इंडिया में। फिर है आपका फार्म और नॉन फार्म सर्विसेज क्या क्या होती हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंस बतानी है दोनों की। फिर आ गया देखो ये आपके थोड़े करंट अवेयरनेस टाइप के क्वेश्चन है। ट्रांसमिशन मैकेनिज्म बताना है, मॉनेटरी पॉलिसी के, नीति आयोग, ठीक है, प्रोजेक्शनिज्म, सोशल सेक्टर और डेमोग्राफिक डिविडेंड। तो इन्हें भी हम डिस्कस करेंगे जैसे जैसे टाइम मिलता जाएगा, जैसे मेरे को मैं वीडियो बना के अपलोड ज़रूर करूँगी, ठीक है।
तो हमें कोशिश करनी है कि दिसंबर के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड हो, आप आपके ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो। इस बार जो मैंने क्वेश्चन आपको बताए थे सभी सब्जेक्ट के आए हैं, ठीक है। मैंने आपको क्वेश्चन पेपर अगर मैंने अपलोड करा तो उसको साथ में मैंने डिस्कस भी किया है। बेशक से मैं पीडीएफ भी अपलोड कर सकती थी कम्युनिटी टैब में, लेकिन मैंने वीडियो के थ्रू ही आपको समझाने की क्वेश्चन पेपर को कोशिश की है ताकि आपको आइडिया लग जाए कि मेरे बताए हुए क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए थे। मीन्स जो बच्चों ने आप दिए हैं जून के एग्ज़ाम सितंबर में जो दिए हैं, तो दिसंबर वालों को इससे बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो भाई जो भी मैंने जून के लिए क्वेश्चन बताए थे इंपॉर्टेंट, तो आप उनके साथ साथ इन क्वेश्चन पेपर को भी आप लोग अच्छे से कर लेना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.